हेलो यूट्यूब, मैं Sujeet Kumar advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस वीडियो tutorial में, जहां आप सीखते हैं कंप्लीट Advanced Excel. आज हम बात करेंगे निकिता जी की एक प्रॉब्लम पे। बेसिकली हमारे एक न्यू ज्वाइनर हैं निकिता जी, उनके पास कुछ तीन नंबर ऑफ इस तरह से बहुत सारे शीट्स हैं और शीट्स के नेम दिए गए हैं और उसके अंदर में कुछ समरी ऑफ द data है और यहाँ पे उनके टोटल्स डले हुए हैं। अब किसी में कम है, किसी में ज़्यादा है, बट इतना पता है कि लास्ट में टोटल डला हो, तो उनको एक समरी शीट के ऊपर सबका data चाहिए। तो अब प्रॉब्लम है कि ये तो कॉपी, एक तो यह है कि वो यहाँ से लेंगे, कॉपी करेंगे, कॉपी पेस्ट करेंगे, डीएल का कॉपी करें, यहाँ पेस्ट करें, ये तो पूरी मैनुअल हो जाती है। कल के रेट में वैल्यू यहाँ कोई कम ज़्यादा होता है, बढ़ता घटता है, तो हर बार कॉपी पेस्ट करना, तो कुछ ऑटोमेशन होना चाहिए। तो ऑटोमेशन हो सकता है, सिंपल सी बात है। हम यहाँ Sumifs का Sumif का फॉर्मूला लगाएंगे। Sumif में हम जाएंगे डीएल पे, data को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम देते हैं टोटल, टोटल, और हमने बोला कि मुझे जैन का टोटल, इस टोटल चाहिए, तो जैन का टोटल आ जाएगा। अब इस पे मुझे जो है ए बाई ए को फ्रीज कर देना है और इसको फ्रीज करने की ज़रूरत नहीं है और नीचे आगे की तरफ ड्रैग कर, तो ये हमारा एक सीट का बन गया। अब दूसरे सीट में भी आपको सेम फॉर्मूला लगाना है और इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पीएन पे जाना है, इसको सेलेक्ट करना है, कॉमा सॉरी Sumif है ना, हाँ, तो इसी equal sum ifs range PN में गए, हमने रेंज ले लिया ए, क्राइटेरिया फिक्स है टोटल, कि टोटल के सामने वाली सेल की वैल्यू चाहिए, मतलब टोटल यहाँ इसके सामने वाली सारी वैल्यू आएगी। और सम किसका करना है तो बी कॉलम, इसको भी ड्रैग करने के लिए हमें इसको F4 करना पड़ेगा और इसको नहीं करेंगे ताकि वो बी सी डी आगे बढ़ता जाए और इस तरह से आगे की तरफ वो बढ़ता जाए। अब प्रॉब्लम ये है कि तो कई सारे, अब तीन सीट है तो हमने तीन बार फॉर्मूले लगा लेंगे, तीन बार सीट है तीन बार फॉर्मूले लगा लेंगे। अगर सीट दस बीस पंद्रह है तो कैसे होंगे, या दस बीस पंद्रह अलग अलग फाइल्स हैं तो कैसे होंगे। देखिए अगर फाइल है तो, तो आपको one by one file open करके लगाना पड़ेगा, इसमें कोई दिक्कत, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर इसके लिए आपको VBA micro programming का यूज करना पड़ेगा ताकि वो फाइल को खोलेगा, क्योंकि कोई भी फॉर्मूला जब तक फाइल खुलेगी नहीं तब तक लगेगा नहीं।
अगर अलग अलग शीट्स हैं तो उसमें हम इसका कुछ व्यवस्था कर सकते हैं, लेकिन फिर आपको हर कॉलम में जाके अलग अलग फॉर्मूला लगाना होगा, क्योंकि सारे कॉलम का ए हमारा ए तो फिक्स है, but A B C D अलग अलग है, इसके लिए कुछ ना कुछ करना होगा। तो इसमें हमें क्या कर सकते हैं कि हम इनडायरेक्ट लगा सकते हैं। ये प्रॉब्लम ये है कि फिर बी यहाँ पे बी है, फिर यहाँ पे सी होगा, क्योंकि अभी ये रेफरेंस बढ़ घट रहा है, लेकिन कल के डेट में रेफरेंस बढ़ेगा घटेगा नहीं। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे रेफरेंस देना है कि आपका कौन सा है, बी बी बाई बी, ये आपका सी बाई सी, ये आपका डी बाई डी, ये आपका ई बाई ई, ये आपका एफ बाई एफ, ये आपका जी बाई जी, ये आपका एच बाई एच। जो Sumif का फॉर्मूला लगा है वो सेम रहेगा, बस इसमें हमें जो डी एल है ना, डी एल के जगह पे इसको सेलेक्ट करें, कॉन्केट करें, और बाकी जो एड्रेस है इसको इन्वर्टेड कॉमा में डाल दें। लेकिन ये ऐसे लेगा नहीं, इसके लिए हमें Indirect Formula लगाना पड़ेगा, Indirect Formula. अब यहाँ भी सेम है, तो यहाँ भी डीएल को डिलीट करते हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं, एन परसेंट इन्वर्टेड कॉमा। अब बी बाई बी ऊपर से लेना है, लेकिन एक्सक्लेमेशन मार्क तो चाहिए ही चाहिए, तो रख लेते हैं और बी को डिलीट करते हैं और यहाँ हम बी बाई बी को सिलेक्ट कर लेते हैं। बट ये सारा वर्क तभी करेगा जब ये Indirect फॉर्मूले में हो, क्योंकि कॉन्केट लगने के बाद ये टेक्स्ट हो गया है, टेक्स्ट को रेफरेंस में कन्वर्ट करने के लिए चाहिए। अब मुझे कुछ नहीं करना है, ए थ्री का ए फ्रीज करना है, सिंपल ए थ्री का ए फ्रीज करना है और फिर यहाँ भी ए फ्रीज, बी वन का वन फ्रीज करना। फिर इसको हमें क्या करना है, पूरे एरिए में कॉपी पेस्ट। तो सीट नेम से ए सी सीट नेम और यहाँ का नेम दोनों सेम होने चाहिए, तो ये आप एक ही फॉर्मूले में बहुत सारे लगा सकते हैं। बट अभी मैं बोल रहा हूँ अगर सेम सीट में सेम फाइल के अलग अलग शीट में हुए तो, अगर डिफरेंट डिफरेंट फाइल्स में है तो हमारे पास दो तरीके, या हम वीबी इस्तेमाल करें या हम सारे फाइलों का data फ्रॉम फाइल में फ्रॉम फोल्डर में जाके पहले इकट्ठा एक सीट पे लाएं और फिर उसका जो टोटल वगैरह करना है हम ईजिली कर सकें।
हम इसके लिए एक क्यूरी का भी यूज कर सकते हैं। ये जो है हमारा एसक्यूएल क्यूरी जो है हमारा माइक्रोसॉफ्ट क्यूरी, इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन तभी होगा जब data फॉर्मेट बिल्कुल सेम होगा, data data फॉर्मेट में होगा तभी हो सकता है।